Hello everyone, I hope all are feeling well. जो भी जाओगे बढ़िया होंगे। और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आखिर 25 जून को क्या हुआ था और क्यों इसको लोग संविधान हत्या दिवस के रूप में एज ए वीडियो बना रहे हैं और इसको जान रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और आपको बता दें कि 25 जून 1975 में लगी थी Emergency. Indira Gandhi ने 25 जून 1975 को आधी रात से ठीक पहले Emergency का ऐलान किया था। Emergency के खिलाफ जयप्रकाश नारायण, अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण आडवाणी जैसे कई दिग्गज नेता अरेस्ट हो गए थे। 1976 में दिल्ली के Dujana house family planning clinic में नसबंदी अभियान चला था। केंद्र सरकार ने 25 जून को संविधान हत्या दिवस घोषित कर दिया। गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार 12 जुलाई को सोशल मीडिया पोस्ट कर इसकी जानकारी दी। सरकार ने इसका नोटिफिकेशन भी जारी किया। शाह ने लिखा, 25 जून 1975 को तत्कालीन प्रधानमंत्री Indira Gandhi ने अपनी तानाशाही मानसिकता को दर्शाते हुए देश में आपातकाल लगाकर भारतीय लोकतंत्र की आत्मा का गला घोंट दिया था। लाखों लोगों को आकरण जेल में डाल दिया गया था और मीडिया की आवाज़ को दबा दिया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, 25 जून को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाना इस बात की याद दिलाया कि उस दिन क्या हुआ था और भारत के संविधान को कैसे कुचला गया था। ये भारत के इतिहास में कांग्रेस द्वारा लाया गया एक काला दौर था। उधर कांग्रेस ने सरकार के इस फैसलों को एक और सुर्खियां बटोरने वाली कवायद बताया। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा कि यह नॉन बायोलॉजिकल प्रधानमंत्री एक और सुर्खियां बटोरने वाली कवायद है जिसने 10 साल तक अघोषित आपातकाल लगाया था। उसके बाद भारत के लोगों ने 4 जून 2024 को एक निर्णायक व्यक्तिगत राजनीतिक और नीतिक हार दी, जिससे इतिहास में मोदी मुक्ति दिवस के रूप में भी मनाया जाएगा। और जानेंगे कि आखिर भाजपा ने ऐसी कदम क्यों उठाया है। 25 जून 1975 को देश में 21 महीने के लिए Emergency लगाई गई थी। तत्कालीन पीएम Indira Gandhi के कहने पर राष्ट्रपति Fakhruddin Ali Ahmed ने Emergency के आदेश पर दस्तखत किए थे। इसके बाद इंदिरा ने रेडियो से आपातकाल का ऐलान किया था। आपातकाल की जड़ें 1971 में लोकसभा चुनाव से जुड़ी हुई थी, जब इंदिरा ने रायबरेली सीट पर 1 लाख से ज़्यादा वोट से संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के राजनारायण को हराया था, लेकिन राजनारायण चुनाव में धांधली का आरोप लगाते हुए इलाहाबाद कोर्ट पहुंचे। 25 जून 1975 को हाई कोर्ट ने Indira Gandhi का चुनाव निरस्त कर 6 साल तक चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी। वे 23 जून 1975 को सुप्रीम हाई कोर्ट पहुंची। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसलों पर पूरी तरह से रोक नहीं लगा और इंदिरा को प्रधानमंत्री बने रहने की इजाज़त दे दी। इसके बाद इंदिरा ने देश में Emergency का ऐलान कर दिया। संविधान में तीन प्रकार की Emergency का जिक्र। नेशनल Emergency, भारत या उसके किसी भी हिस्से की सुरक्षा को किसी तरह का खतरा होने की स्थिति में इसे लागू किया जाता है। बाहरी आक्रमण, युद्ध और देश के अंदर कलह या बड़ी आपदा आने पर नेशनल Emergency लगाई जाती है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत नेशनल Emergency लागू करने का प्रावधान। दूसरा है राज्य आपातकाल या राष्ट्रपति शासन। जब कोई राज्य सरकार संवैधानिक प्रावधानों का पालन नहीं करता, मतलब यह है कि राज्य का संवैधानिक सिस्टम फेल हो जाता है, तो राष्ट्रपति राज्य सरकार को अपने नियंत्रण में ले लेते हैं और इसे राष्ट्रपति शासन कहा जाता है।
शासन व्यवस्था राष्ट्रपति की निगरानी में राज्यपाल चलाते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। उसके बाद वित्तीय आपातकाल, जब देश की आर्थिक मंदी बहुत बढ़ जाती है, सरकार के पास चलाने के लिए पर्याप्त पैसा नहीं होता, तब वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपातकाल लगाने का प्रावधान है। जब आपातकाल लागू होता है तो आम व्यक्ति के अधिकार सीमित हो जाते हैं। जरूरत पड़ने पर सरकार कुछ अधिकारों पर कुछ समय के लिए रोक लगा सकती है। Emergency के दौरान केंद्र सरकार का राज्य सरकार पर पूरा कंट्रोल आ जाता है। इसके कारण राज्य के फैसले भी केंद्र सरकार ले सकते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा में खतरा महसूस होने पर किसी भी व्यक्ति को सरकार बिना ट्रायल के गिरफ्तार कर सकती है। सरकार के पास देश हित में नागरिक की संपत्ति को जब्त करने का अधिकार आ जाता है। सरकार मीडिया पर सेंसरशिप लगा सकती है। अगर सरकार को लगता है कि कोई खबर या लेख देश की अवस्था को बिगाड़ सकता है तो उस पर रोक लगा सकती है। तो सीधी सी बात है, 25 जून 1975 को आपातकाल लागू हुआ था, जिसके कारण विपक्ष जो है हमला बोल रही है। आपको कैसे लगी वीडियो कमेंट करके बताएंगे। जल्दी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।